दोस्तों नमस्कार मैं रवीगिरी बाबा और आप देखे हैं रवीगिरी बाबा का सच दोस्तों गीता में स्री कृष्ण ने कहा है यदा यदा ही धरमस्य गलानिर भवती भारत है जब जब दरम की हानी हुई है दुनिया को उसका बहुत ब्यांकर रूप देखने को मिला है इतियास में पहली बार हरिद्वर कुम्ब मेला जो इसी साल अभी चल रहा है ये कुम्ब मेला सदियों से बरता आ रहा है भरत में चार जगे कुम्ब मेला लगता है हरिद्वर में प्रियागराज में उज्जेन में और नासिक में इस परकार हर तीन साल बाद में मेला आता रहता है तो ये जो अर्दवार में कुम मेला अब की बार बरने जा रहा है बर रहा है चालू है इसके मैं सीन दिखाऊंगा आप देखना कि हर बार जो मेला बरता है उसका 15% तो बहुत ज़्यादा हो गया 10 या 8% भी जनता नहीं आई और यूँ कहा जाए दूसरे शब्दों में तो ये मिला इतियास में सनातन दर्म के इतियास में सबसे फ्लोप मिला होने जा रहा है इसमें ने सादू संतों को कोई फैसिलिटी दी गई है ने आने वाले यात्रियों को सरदालूं को बगतों को कोई फैसिलिटी दी गई है किसी प्रकरक कोई वहां पे प्रशासन ने कुछ नहीं किया है और इतनी रोक लगा दी है कि कोई भी अगर हर्दवार में प्रवेश करे तो वो अपने साथ में कोरोना की रिपोर्ट भी लावे तो इस कारण ये पहला सनान जो 11 मार्च का था ये बहुत ही फ्लोप रहा उसके बाद में उत्रखंड मुक्य मंत्री ने ये आदेश जारी कर दिया कि कोरोना की रिपोर्ट लाने की कोई जरूरी नहीं है सरदालू वैसे ही आ सकते हैं लेकिन अब गारियां बंद है इतने सरदालू आये तो काय पे आये गारियां बंद है दूसरे विकलों को नहीं प्रवेश दिया जा रहा है और नए उनकी सुक्ष्विदा का कोई ध्यान है इसलिए मैं ये कहूंगा क्योंकि मैं मोके पे था मैंने सीन भी लिए और आपको यह सीन भी दिखाऊंगा कि हिद्वार की हरकी पोड़ी जहां पे पाम रखने के लिए जगह नहीं होती है इतनी बीड होती है कि वहां से निकलना मुश्किल हो जाता है उसी जगह पे आप देखेंगे तो आप आएंगे कि वहां पे कोई ऐसा बीड या शोर या ऐसी कोई चीज आप वहां नहीं देखेंगे जो हरिद्वार में हमेशा से चलता आ रहा है वही रूटीन में चल रहा है किसी प्रकार का मेले का प्रवाव नहीं दिखाई दे रहा है आप कुछ जाके देख लीजिए जहां सादू संतों के कैम्प लगते थे वो मैदान बिलकुल स्पार्ट पड़ा है चंडी देवी मंदिल के आसपास की जगए या जहां भी खाली जगए थी सब जगए खाली ही पड़ के लिए कोई कैम्प में कोई जगए नहीं है वहाँ पे जिस किसी का आसरम है वो अपने आसरम में रहो और आसरम से ही वो अपना जो कुछ फॉर्मल्टी निवाना चाता है वो चुप करके निवादो यही आदेश है और इस परकार ये मेला विश्यु के इतियास में सनातन इतियास में मैं यह कहूंगा कि यह मेला विल्कुल फ्रोक हो रहा है किसी परकार की इसमें फैसलेटी नहीं है आप यहां साथ में दूजरी वीडियो में आप देखेंगे कि किस परकार वहाँ पे पुल खाली पड़े हैं घाट खाली पड़े हैं जितने लोग रोजना नहाते हैं उतनी ही वहाँ पे ना रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है जिस सादू का वहां पर आश्रम है जो वहां श्थाई रहा है वह तो वहां है बादि बाहर से जितने भी सादू आते हैं उनके लिए वहां को इस्थान नहीं दिया गया है तो वह भी अपने जूना अखाडा के अंदर अंदर तक ही सिमित है बाहर इस परकार का कोई साधन नहीं दिया गया है यह आप देख सकते हैं तो मैं यही कहूंगा कि आप भी देखिए यह जीवन का सबसे फ्लोप कुम्ब मेला 2021 धन्यवाद नमस्कार